नमस्कार दोस्तों मैं सत्यंद कुमार स्वाद करता हूँ आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल उडान पड़ा यड़ा पर और हम लोग जोएगी जोग्राफी पढ़ रहे थे और आज का जो हमारा क्लास है जिसमें कि हम बात करेंगे हिमाले परवत के वारे में जानी इससे पहले हम लोग बात करें तो हमारा जो नेक्स जो हमारी क्लास थी जा लाच जो क्लास हुई थी हमारी जिसमें कि हमने भारत के परवतों के वारे में बात जाना कि भारत में कौन-क कॉंसे परवत हैं और किस स्थानों पर इस्तित हैं किस प्रकार से इन परवतों का निर्माड होता है यह सारी चीजह हम डिसकस कर चुके हैं हम था क्लास है आ हम बात करेंगे हिमालय परवत के बारे में इससे पहले को हमारी लासी जिसमें मैंने आपको कुछ छोटी-छोटी चीजों के अकॉर्डिंग बताया तक हिमाले परवत किस प्रकार बन करके तैयार हुआ है और आज हम लोग कूरी तरीके से बात करेंगे हिमाले परवत के बारे में आज हमारा यह पार्ट वन है हम हिमाले पार्ट वन को कंप् मैं यहां पर बात कर रहा हूँ जैसे कि मैंने इससे पहले भी वीडियो में आपको बता दिया है कि हिमाले परवत का जो निर्मार हुआ है यानि कि जो हमारा हिमाले परवत है इसका निर्मार किस प्रकार से किया गया है हम कंप्लीट कर चुके हैं कि 33 सागर के माध्यम से हमा हमारे हिमाले परवत का निर्मार होता है यानि जिस इस्थान पर वर्तमान में प्रिजेंट टाइम पर जहां हमारा हिमाले परवत है आज से करोडों वर्स पहले यहां पर एक समुद्र हुआ करता था यानि सागर हुआ करता है और जिसे हम कहते थे वई तैतिस सागर क्या कहा गया है तैतिस सागर कहा जा रहा है तो यह तैतिस सागर जो है जो प्रिजेंट डैम हमारा अभी हिमाले है यानि जिस इस्थान पर हमारा हिमाले परवत मौजूद है तो उस इस्थान पर पहले क्या था वई तैतिस साग था और इसके अंदर कई सारे अवसादों के जमा होने पर तो यहां से हमारे हिमाले का निर्मार शुरू हुआ किसका निर्मार शुरू हुआ है हिमाले परवत बनना शुरू हुआ है और मैं आपको कम्पीट कर चुका हूं कि वहारा हिमाले परवत है क्या है हिमाले परवत जै इससा है यह हमारा प्राइदीपिय वाला इससा है जिसमें कि हम भारत की बात करते हैं ठीके अब इसकी बात में कुछ और भी पॉइंट्स होंगे कुछ और पॉइंट्स हैं जिन पर हम बात करते हैं तो मैं यहां बात करता हूँ हिमाले के वारे में कि हिमाले का निर्मार किस हुआ हिमाले निर्मार है इससे पहले्ट के किस्प्रकारसे कम निर्मार हुआ है जैसे अगर present time हम देखते हैं कि यह अपका हिमाले कुछ इस प्रकार से हमारे भारत का मैप था एक कुछ करते हैं कि जब हमारे भारत का निर्माड हुआ किसका निर्माड हो रहा है गौंडवाना लेंड का जब निर्माड हुआ जब हम अंगारा लेंड की बात करेंगे तो उसको भी मैं यहां पर डिसकस करूंगा ठीक है उसको भी हम डिसकस करेंगे तो यह आपका हिमाले परवत है यानि कि हमान लिजिए ये हमारा हिमाले है वह ये इस प्रकार से हमारा हिमाले परवत फैला हुआ है और इसे हम जो है कि क्या कहते हैं ये आपका ब्रहत हिमाले है ठीक है ये हमारा ब्रहत हिमाले है कौन सा हिमाले है ब्रहत हिमाले है और इसके साथ साथ और ये आपका पूरा का पूरा क्या है कि ये भई आपका पूरा का पूरा थेतिस सागर है क्या है थेतिस सागर है ये हमारा पूरा का पूरा थेतिस सागर ठीक है बही ये हमारा तेतिस सागर के रूप में बसा हुआ है ठीक है इस प्रकार से अब कुछ नदियां जो है कहने का मतलब क्या है कि जो हमारा प्राइदीपिय भारत है कौन सा भाग है प्राइदीपी भाग जो है ये वाला ठीक है भई ये वाला जो हिस्सा है जो से हम प्राइदीपी भाग कहते हैं या हम इसे प्राइदीपी पठार भी कहते हैं क्या कहेंगे प्राइदीपी पठार कहेंगे तो यहां से हमारी कई सारी नदिया इस प्रकार से ब ह?". क्या है इकटटा हुए? और जब यहां पर हम सबिम ansum सब इकटा हुए, तो छान क्या हुआ, धीरे धीरे करके यह जो है की बन होता गया थिकह, इसमें जमा होता गया, और इसके बाद में जब आगे बात करते हैं तो यह पूरा का पूरा ये पूरा का पूरा जो है कि हमारा कहलाता है यूरेशियन प्लेट के रूप में काम कर रहा है और ये आपका ये भी आपका समुद्र है ये भी हमारा समुद्र ही है पूरा का पूरा समुद्र से गिरा हुआ है तो अब इस प्रकार से जब अवसाथ इसमें एकत्रित होना सुरू हुआ एकटा होना सुरू हो गए तो फाइनली किसका निर्मार हुआ भई हमारे हिमाले का निर्मार हुआ तो हम कह सकते हैं कि हिमाले का निर्मार थेतिस सागर में जमा हुए आवशादों से हुआ है ठीक है और जिसमें कि हम सबसे पहला पॉइंट क्या पढ़ते हैं हम लोग सबसे पहला पॉइंट क्या पढ़ेंगे कि इसमें भी हम और भी कई सारे पॉइंट्स हैं जिनके हम बात क करते हैं जैसे वह हमाले कु ऑफ हमने चार भादों में बाटने का काम कर दिया है कितने वादों बाच दिया आपका ट्रॉंस हिंद इत olhos है चीवातार पर हम बाड रहे हैं वह ट्रॉंस हमाले कर दूसरा है व्रहत्र हमाले और तीसरा है आपका लगू हिमाले और फूर्थ है शिवालिक हिमाले शिवालिक हिमाले ठीक है वही तो हिमाले परवत के बारे में तो यह आपका हिमाले परवत है यह पूरा यह हमारी पूरी जो है की हिमाले परवत स्रंकला है पूरी की पूरी ठीक हिमाले परवत शंकला यहां से काम करती है तो हम कह सकते हैं कि हिमाले परवत का निर्माड अगर हम बात करते हैं कि हिमाले परवत का जो निर्माड है ठीक है यूरेशियन प्लेट के भूखंड से हुआ है किसके माध्यम से हुआ है यूरेशियन प्लेट क के भूकंड से हुआ है किस से होता है। यूरेशियन प्लेट के भूकंड से हुआ है यानि ये आपका एक जमीन का एक हिस्सा जो कि अवसादों के जमा होने से ऊपर की उड़ता चला गया तो उसी को कहा जाता है कि यूरेशियन भूकंड द्वारा हिमाले का निर्मार किया गया है यूरेशियन भूकंड के माध्यम से हम जो है कि कह सकते हैं कि यूरेशियन भूकंड द्वारा हमारा हिमाले परवत का निर्मार हुआ है हम यह भी कह सकते हैं ट्रांस हिमाले जो हैं कि इसी की देज़ है और लुद्ध के समय से हिमाले पर्वत है किस समय से है तो करोडो वर्स पहले का है करोडो वर्स पहले इसका निर्मार किया जा चुका है और हिमाले बाई कैसा परवत है ये नवीनतम मोड़दार परवत है folding mountain है मोड़दार कैसा परवत है बाई folding mountain है ये कैसा है folding mountain के तौर पर ये काम करता है भारत की अन्द यानि कि हमारा जो हिमाले है ये folding mountain की तरह काम करता है और इसकी अनेग परवतों का यानि इसे हिमाले को परवतों का समु कहा जाता है क्या कहा जाता है परवतों का समु कहा जाता है हिमाले परवत को समझ में आया क्योंकि इसके अंदर तो वही कई सारी range हैं, कई सारी परवत स्रंकलाएं हैं, कई सारे परवत हैं, जो कि इसके अंदर बसे हुवे हैं, यहां तक समझ में आया आप सभी के, अब यहां तक समझ में आया, तो अब इससे आगे हम बात करेंगे किसके बारे में, ट्रांस हिमाले के बारे में, हम किसे प किस हिमाले का निर्मार हुआ है ट्रांस हिमाले का निर्मार हुआ है यहां तक तो समझ में आगे होगा आप सभी के ठीक है इस से आगे हम बात करेंगे तो जो हमारी हेडिंग है वो क्या रहेगी ट्रांस हिमाले तो यहां तक तो समझ में आ गे है न आप सभी के यहां तक पॉइंट समझ में आहागे होगा यह वाला भी ठीके क्योंकि इसके उपर वाले भाग को हम कहेंगे अंगारा लेंड और ये वाला भाग कहेंगा आपका गौंडवाना लेंड ये मैं पहले कंप्लीट कर चुका हूँ ठीके यूरेशन प्लेट का मतलब है यूरोप और एशिया ये दो महादी बंगर के तयार हुए यूरेशन प्लेट के मादजम से ठीके और जैसे के हम बात करते हैं यहां पर तो यह आपका इंडो ऑस्टेलिया कौन सा है इंडो ऑस्टेलिया जो हमारी प्लेटे बंगर के तयार अफ्रीकन अमेरिकन अफ्रीकन प्लेट और उसके बाद यूरेशन प्लेट और इंडो आउस्ट्रिलिया प्लेट समझ माया इंडो आउस्ट्रिलिया प्लेट का निर्माड हुआ तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं हमाले जो है कि 33 सागर के जमा अवसाद से इसका निर्मार हुआ है समझ में आगे होगा आप सबी के अब इससे आगे हम बात करें हमाले के परवत पर या हमारे अन्य हमालों के बारे ठीके भई सबी झाल प्राइब देखिए यह आपका अब यहाँ से प्राइब वाले भाग को मैंने छोड दिया है यहाँ से सुरुआत करता हूँ आपके हिमाले को बनाने का तो यह आपका हिमाले परवत है इस प्रकार से यह हमारा हिमाले परवत और ये भी आपका हिमाले है इस हिमाले को भी मैं बता दूमा भई कि ये कौन सा हिमाले है हमारा हिमाले जो है कि कौन सा हिमाले किस प्रकार से फैला हुआ है ठीक है चले अब जैसे कि हम यहां बात करते हैं भई आपके इसी हिमाले की हम बात कर लेते हैं ठीक है ये इस प्रिकार्ट से ठीक है भई तो ये आपका सुरी भई है ना एक सेके ना मैं इसे कम्प्लीट बना लूँ बहे ले देखे भई किस प्रिकार से हमारा हिमाले परवत बनता है देखे ये आपका हमाले परवत बई इस प्रिकार से ये फैला हुआ है ठीक और ये आपका लगू हमाले है और ये है आपका शुवालिक हमाले यही पर है ये इस प्रिकार से ठीक है अब इसके आगे जब हम बात करते हैं तो ये आपका ट्रांस हिमाले है कौन सा हिमाले है? ट्रांस हिमाले है किस हिमाले की बात कर रहे हैं हम लोग? ट्रांस हिमाले की बात कर रहे है तो मैं भी आपको बता दूगा वही कौन सा हिमाले क्या है? और ये आपका व्रहत हिमाले है जो कि आपको सबसे बड़ा दिखाई दे रहा होगा वई एक लाइन ये पूरी जा रही है तो ये आपका क्या है? महान हिमाले है कौनसा है? महान या ग्रेट व्रहत हिमाले महान हिमाले और ये है आपका लगू हिमाले लगू हिमाले और इसे हम कहेंगे शिवालिक इसे हम कहेंगे शिवालिक हिमाले अब मैंने आपको बदाया कि हिमाले को हम चार पार्ट्स में डिवाइड करके पड़ रहे हैं कितने पार्ट में डिवाइड कर रहे हम लोग चार पार्ट में डिवाइड किया जा रहा है तो भई सबसे पहला है आपका ट्रांस हिमाले तो ये ट्रांस हिमाले क्या है इसे हम ट्रांस हिमाले क्यों कह रहे हैं भई ये तो हमारा हिमाले का ही इस्सा है इसे फिर हम ट्रांस हि हिमाले कहें या तिब्बती हिमाले कहा जाए इसे हम लोग तिब्बती हिमाले कहें ठीक है या हम इसे तैथिस हिमाले भी कहें तैथिस हिमाले कहा जाए या इसे पार हिमाले कहा जाए यह हमारे एक ही हिमाले के नाम है चाहे आपको ट्रांस हिमाले दे दे तिब्बती दे दे तो ये पूरा का पूरा जो है कि आपका एक ही हिमाले का भाग है और जिसे कि हम ट्रांस हिमाले के नाम से ही जानते हैं समझ माया अब ट्रांस हिमाले का मतलब क्या है अब देखेगा यहाँ पर तो हम कहते हैं और कई विद्वानों के दोरा ये कहा गया है और अने किताबों में ये भी कहा जाता है कि वरहत हिमाले से पहले किस हिमाले का निर्मार हुआ है ट्रांस हिमाले का निर्मार हुआ है कहने का मतलब ये है कि जो हमारा हिमाले है इस हिमाले को बनने से पहले ही हमारे ट्रांस हिमाले का निर्मार किया जा चुका है यानि कि हो चुका है अब इस ट्रांस हिमाले को यह मैं पढ़ना है सबसे पहले हम किसको पढ़ेंगे ट्रांस हिमाले को ही पढ़ा जाएगा और जो की अगर हम भारत के या किसी और राज की बात करें या दूसरे देशों की बात करते हैं तो यह आपके संपूर्ण विश्व की बात की जाए ठीके तो यह वाल का जो इस्सा है आपका यह पस्चिम वाला इस्सा ठीक है तो यह आपके पामीर के पठार से जाकर के मिलता है यहां आपका पामीर का पठार है ठीक है वही कौन सा पठार है पामीर का पठार है जो कि आपके इसके पस्चिम में जाकर के इसकी चोटियां टकराने का काम करती है ठीक है प्रांज हमाले वही इसका निर्माण निर्माड व्रहत हिमाले से पहले हुआ है और जिसे यूरेशियन भूकंड कहा गया है समझ मारा है यह न अब इसके बाद में जब हम और भी कई सारे पॉइंट्स होंगे तो वह भी कुछ इस प्रकार से जैसे कि इस हिमाले की अगर हम ट्रांस हिमाले की किसकी बात करते हैं वही अगर हम इसकी लंबाई की बात करें किसकी बात करें लंबाई की बात करते हैं तो लगवग 965 किलो मीटर लंबा है ये 965 किलो मीटर लंबाई है और जो भारत के जम्मू कस्मीर राज में फैला है जम्मू कस्मीर में फैला हुआ है केवल एक ही राज में ये हमारा जो है की फैला हुआ है वो क्या है ट्रांस हिमाले है जो की हमारे एक ही राज में फैला है और अगर हम इसके और भी अनेक प्रिकार्द के जाते हैं तो भारत में कुछ नदियां हैं जो कि इसी हिमाले से उकर के निगलती है यानि कि जैसे कि हम बात के दिवाई सिंदु नदी की बात की जाएं सिंदु है, सतलज है, ब्रह्म कुत्र है तो ये कुछ ऐसी नदियां हैं जो आपके ट्रांस हिमाले से गुजरती है किस से उकर के गुजर रही है, ट्रांस हिमाले से उकर के गुजर रही है ठीके, अब इसी में हम यहाँ पर आपको कारा कोरम परवत सिंडी इसकी कुछ परवन सिडियां है जो की इस प्रकार से बनियोवी है ठीक है भई ये आपकी कारा कोरम है ये लद्दाग है ये जासकर सिडि है तो यहाँ पर हमारे अनेक कई कई प्रकार की सिडियां है जो परवन सिडियां है जो की इन भावगों में बसी हुबी है जैसे वह अगर हम कारा कोरम की बात करते हैं तो कारा कोरम पर या कारा कोरम परवत की जो सबसे उची चोटी है तो वह है आपकी गौडविन आश्टीन क्या है गौडविन आश्टीन जिसे हम केटू कहते हैं क्या कहते हैं केटू तो वह k2 जो है वो कहा है वो यहां है और यह आपका पाक अधिकरत छेत्र है ठीके देखें इस वाले पॉंट को मैं आपको यहां बिलकुल अलग से समझा देता हूं कि वही जो हमारा ट्रांस इमाले हैं किस प्रकार से काम करता है इसे आप नोट कर लीजिगा वही सबसे पहले नोट कर लिया होगा आप सभी ने चले कि देगे वहीं क्या करेंग कि हमें यहां पर मैप बनाना है ठीक है ओ मैं किसका मैप बना कर के त्यार कर रहा हूं वही जम्मु कस्मीर का ही मैं बनाऊँ और किसका है केवल जम्मु कस्मिर राज का ही मेंब बनेगा यहाँ यह आपका जम्मू कस्मीर है समझ मा रहा है यह हमारा जम्मू कस्मीर वाला एरिया है कौन सा एरिया है बई जम्मू का एरिया है और इस जम्मू वाले एरिया में मैंने आपको बताया कि ये आपका पूरा का पूरा ट्रांस हिमाले है क्या है ये हमारा पूरा का पूरा ट्रांस हिमाले है और पूरा का ट्रांस हिमाले इसी में फैला हुआ है और जिसमें कि मैंने आपको बदाया था कि इसके अंदर कितनी परवत सिडिया है तीन पर्वत स्ड़िया हैं जो की इस प्रगार से फैलियोगी है और जिसमें कि यह आपकी कारा कोरम कौन सी परवत स्ड़िया है कारा कोरम परवत स्ड़िया है और ये आपकी लद्दाख और ये है आपका जास्कर अब इन तीनों में अलग-अलग परवत हैं अलग-अलग चोटियां हैं जो कि अनेक प्रकार से वेहने का यानि कि यहां पर पाई जाती है तो ये पूरा का पूरा ट्रांस हिमाले है तो मैं यहां कह सकता हूँ कि वही ट्रांस हिमाले में मैं यहां पर कह सकता हूँ कि जो हमारा ट्रांस हिमाले है तो मैं ट्रांस हिमाले में तीन परवत संकलाएं उपस्तित हैं क्या उपस्तित हैं? तीन परवत सेड़िया या परवत संकलाई इसमें पाई जाती है तीन परवत सेड़ी पाई जाती है और वो कौन-कौन सी है? मैं आपको बता चुका हूँ कारा कुरम, लद्दाग और जासकर सबसे पहले हम बात करते हैं कारा कुरम पर किस पर बात करेंगे वही? में यह कहा गया है कि जो कारा कुरम परवत स्रिड़ी है सबसे फेला पॉइंट है यह भारत का सबसे उत्त्री परवत है देखिए मैप में भी हम दिखा पा रहे हैं यहां आपको दिख रहा होगा क्योंकि भारत का सबसे उत्त्री बिंदू मैंने आपको बताया था प्रवत है तो पहला प्रेस तो यही बन गया कि भारत का सबसे उत्त्री परवत कौन सा है सबसे उत्त्री परवत कौन सा है कारा कोरम है कौन सा है कारा कोरम समझ में आ रहा है कारा कोरम है और इसे अने याने कुछ अन्य नामों से भी हम जानते हैं जैसे कि कारा कोरम को मैं यहाँ पर कृष्ण गिरी कह सकता हूँ क्या कह सकता हूँ भई कृष्ण गिरी इसे हम कृष्ण गिरी के नाम से भी जानते हैं कारा कोरम को हम लोग कृष्ण गिरी के नाम से भी जानते हैं और ऐसा ही नहीं है इसे एशिया की रीड कहा जाता है जो कारा कोरम परवत है इसे एशिया की रीड कहा जाता है क्या कहा जाता है उच एसिया की रिड कहा जाता है समझ माया बई इसे हम जो है की उच्छ एसिया की रीड कहते हैं और ऐसा ही नहीं है अब यहां पर मैं आपको बता देता हूँ कि भारत की सबसे उची चोटी अगर हम भारत की सबसे उची चोटी की बात कर रहे हैं तो वो है आपकी K2 है क्या है K2 कौन सी चोटी है K2 है ये आपकी ठीक है भई ये आपका K2 देखे भई मैं आपको बिल्कुल स्टार्डिंग से समझाने का प्रियास कर रहा हूँ समझ में आ रहा होगा आप सभी के अगर कोई पॉइंट समझ में नहीं आए तो मुझे बता दिजेगा ठीके तो मैं यहां कहा देता हूँ भारत की सबसे उची चोटी भारत की सबसे उची चोटी कौन सी है हाँ वही कमेंटस करके बताए कौन सी है सबसे उची चोटी वेरी गोड K2 है Very good बहुत बढ़या K2 जो है भारत की सबसे उची-चोटी है जो कि आपके कारा कोरम परवत सेड़ी में ही इस्तित है कहां इस्तित है कारा कोरम में ही इस्तित है आपकी भारत की सबसे उची-चोटी K2 और जिसे हम किस नाम से जानते है गौडविन आश्टीन के नाम से जानते हैं गौडविन आश्टीन कहा जाता है इसे ठीक है भई गौडविन आश्टीन के नाम से से हम जानते हैं और ऐसा ही नहीं है इस परवत सेड़ी पर भारत के कुछ और भी चीज़े उपस्तित हैं जैसे कि यहां हम बात करते हैं कि अगर यहां पर केटू की बात करते हैं इसकी उंचाई कितनी है तो 8611 मीटर है कितना है 8611 मीटर जो है कि यह इसकी उंचाई को दरसाती है कि यह आपके भारत की सबसे उंची चोटी है जिसकी उंचाई 8611 मीटर है और इसकी बाद भी जब हम आगे के और बढ़ेंगे तो यहाँ पर कुछ और चीजे भी हैं यहाँ हमारे कुछ और भी चीजे हैं जैसे कि हम लोग बात करते हैं घाटी कौन सी घाटी है नुप्रा घाटी है कौन सी घाटी है नुप्रा घाटी है और जिसमें की भारत की कौन सी घाटी है नुप्रा घाटी ये क्या है ये भाई घाटी है क्या होती है इसे हम कहेंगे घाटी कहने का मतलब क्या है घाटी किसे कहते हैं घाटी किसे कहा जाता है यानि दो परवतों के बीच का जो छेत्र होता है यानि दो परवत संकलाओं के बीच का जो छेत्र है उसे हम घाटी कहते हैं जैसे कि मैंने यहां आपको बताया तब ही कस्मीर घाटी नुब्रा घाटी ठीके और भी कई प्रिकार क घाटियां होंगी जो हम साथ के साथ complete करते चलेंगे जितनी भी घाटियां होंगी मैं सारी की सारी complete करा दूगा आपको तो कहने का मतलब यह भी कारा कोरम और लद्डाक के बीच में जो खाली छेतर है इसी को घाटी कहते हैं और जिसमें की भारत के चार गिलेशियर उपस्तित हैं क्या उपस्तित हैं चार गिलेशियर है जिसमें से पहला सबसे उंचा जो गिलेशियर है जिसे कि हम कहते हैं सियाचीन गिलेशियर कहा जाता है क्या कहा गया है सियाचीन ग्लेशियर है जिसकी हाइट 76.44 हाँ भई मीटर में होगा या किलो मीटर में होगा बताएए भई जल्दी से कमेंट्स करिए किलो मीटर में होगा या मीटर में 76.44 किलो मीटर जी वेरी गुड ठीक है बढ़िया है तो यह आपका सियाचीन ग्लेशियर है कौन सा ग्लेशियर है सियाचीन ग्लेशियर इसे हम लोग सियाचीन ग्लेशियर कहते हैं और जिसकी हाइट 76.44 किलो मीटर है कितनी है 76.44 किलो मीटर और जो बागी के चार तीन बचे तीन आपके पाफ जैसे कि हम बात करते हैं व्याफो वाल्टोरा और हिस्पर तो ये आपका हिस्पर 61 किलो मीटर उंचा है कितना है 61 किलो मीटर उंचा है और इसके साथ हम बात करते हैं वाल्टोरा और व्याफो तो व्याफो जो है ये आपका व्याफो है तो व्याफो की हाइट 60 किलो मीटर से है और वाल्टोरा है आपका ये आपका वाल्टोरा है और जिसकी हाइट 59 किलो मेटर सरी 51 किलो मेटर है समझ में आया तो अब घाटी समझ में आया तो ये कौन सी घाटी है ये आपकी नुब्रा घाटी है कौन सी घाटी है नुब्रा घाटी तो अगर प्रेस्ट पूछा जाए कि मैं नुब्रा घाटी कहां इस्तित है तो आप कह सकते हैं कि मैं नुब्रा घाटी कारा कुरम और लद्दाग परवत के बीच का जो छित्र है जो पीर पंजाल कारा कुरम और पीर पंजाल परवत जो है कि यहां मैंने एक परवस सेड़ी और है हमारी जो की पीर पंजाल इस प्रकार से जा रही है ठीक है भई यह इस प्रकार से पीर पंजाल परवस सेड़ी है इस प्रकार से काम कर रही है ठीक है चले तो यहां तक समझ में आया कि नहीं आया भई ये वाला point समझ में आया या नहीं ही जल्दी से मुझे comments करके बदा दीजे बई कि समझ में आ रहे गया है या नहीं आया है जिससे कि हम आग की और बात करेंगे ठीके यह लोग बाई मैं sad हो जाता हूं अगर skin shot लेना तो ले लिजेगा ठीके समझ में आ गया बई और यहां से जल्से भी बात करते हैं जैसे कि मैंने आभी आपको बढाया कि हमारी जो सिंदू नदी है और जो सतलज नदी है यहाम कौन कौन सी सीड़ीयों के बीच से उकर के गुजरती है तो वही इन दौनों परवस सिंडियों के बीच से उकर के गुजरेगी हमारी सिंदु नदी ठीक है ऐसे उकर के गुजरती है यहां से यह सिंदु नदी जा रही है तो इन दौनों के बीच से उकर के गुजरती है ऐसे समझ में आया यह हमारी सिंदु नदी है लद्दाक और जासकर सेंड़ी के बीच से उकर के गुजर रही है ठीक है चाले अब इसके बाद हम बात करें लद्दाक के बारे में तो लद्दाक जो है आपकी परवस सेंड़ी है किसकी परवस सेंड़ी है ट्रांस हिमाले की परवस सेंड़ी है ये तो वाई दिगरा है या नहीं दिगरा है आप सभी को मैं इस वाले पॉइंट को रफ कर देता हूँ अभी ठीके इस वाले पॉइंट को हम लोग रफ कर लेंगे उसके बाद में हम बात करेंगे तो मैं यहां लिख देता हूँ वही इनके बारे में भी बता देता हूँ आपको ठीके कारा कोरम कारा कोरम परवत स्रेडी में कारा कोरम परवत स्रेडी की परवत स्रेडी की नुब्रा घाटी में कहां पर है वही नुब्रा घाटी में भारत के चार गिलेशियर इस्तित हैं भारत के चार गिलेशियर चार गिलेशियर इस्तित हैं ठीक है वही चार गिलेशियर इस्तित हैं तो पहला आपका सियाशीन दूसरा है आपका हिश्पर तीसरा है आपका बाल्टोरा सरी वियाफो और नम्मर चार पर है आपका बाल्टोरा हाइट मैं सबकी बदा चुका हूँ तो मैं यहां भी लिख देता हूँ 76.4 किलोमीटर, 61 किलोमीटर, 60 किलोमीटर और 51 किलोमीटर 51 किलोमीटर समझ में आ गया चलिए यह आपके बाई कई बार एक्जा में पूछे जा चुके हैं कई बार परिक्षाओं में पूछा गया है अब यह तो हो गए आपका कारा कोरम परवत संकला खतम हो गई अब इसके बाद हम जो बात करेंगे वो है आपके लद्दाग परवत सिंडी के वारे में इसकी बात हो रही है लद्दाग परवत सिंडी के वारे में लेह के यानि कि जो मारा लेह है उस लेह के और कारा कोरम के दक्षण में इस्तित है लेह के उत्तर में और कारा कोरम के दक्षण में इस्तित है दिख रहा होगा आपको बोट में भई या मैप में आपको साब साब दिख रहा होगा कारा कोरम के दक्षण में इस्तित है लग्द इसके पूरब की बात करते हैं यहाँ पर तुम्हें यह आपका कैलास परवत है कौन सा परवत है कैलास परवत है जो भारत का हिंदू धर्म इस्तल है और जो कि इस समय पर कहां इस्तित है तिबबत में इस्तित है समझ में आ गया तिबबत में इस्तित है अब इसके आगे हम कुछ और डिस्कस करेंगे हाँ वही इसके आगे हम लोग बात कर रहे थे आपके वारे में तो मैं आप बता दूँ वही लगदाग स्रेड़ी के हम बात कर रहे हैं इसमें हम के वल ट्रांस हिमाले की ही बात हो रहे हैं ये पूरा का पूरा क्या है ट्रांस हिमाले ही है ये पूरा हमारा ट्रांस हिमाले ही है और इस ट्रांस हिमाले को ही हम कंप्रिट कर रहे हैं ठीक है लद्दाक सिर्डी सबसे पहला पॉंट क्या है ये लेह के उत्तर तथा कारा कूरम के दक्षड में इस्तित है ये लेह के उत्तर में और कारा कूरम के दक्षड में इस्तित है ये बात तो समझ में आ गई अब इसके पूरव में यानि कि इस शिर्णी के पूरव में भारत के या भारत का प्रसिद्ध हिंदू धर्म इस्तल इस्तित है कौन सा है भई कैलास परवत कौन सा परवत है कैलास परवत है जो कि आपके कहां इस्तित है यह आपका तिबबत में इस्तित है कहां इस्तित है तिबबत में समझ में आगे भई कहां है तिबबत में इस्तित है और इसके बारे में कुछ और वी पॉइंट्स है जो कि हम बात करे तिब्बत प्रिजेंट डैम में कहा है चाइना के अधिकार में है किसके अधिकार में है चाइना के अधिकार में है तिब्बत जो हमारा तिब्बत है किसके अधिकार में है चाइना के अधिकार में चाइना के अधिकार में मौजूद है और ऐसा ही नहीं इस लगदाग स्रेडी की सबसे ढाल वाली चोटी या हम ये कहें कि वही सम्पूर्ण विश्व की सबसे अधिक ढाल वाली जो चोटी है ढाल का मतलब भई धलान वाली जो चोटी है जिसका ढाल सबसे अधिक है तो वो कौन सी है राका पोशी कौन सी है राका पोशी चोटी है जो कि आपके लद्दाग परवत सेड़ी में इस्तित है तो यहां मैं लिख देता हूँ वई कि विश्व की सबसे अधिक ढाल वाली चोटी सबसे अधिक ढाल वाली चोटी कौन सी है वई राका पोशी कौन सी है राका पोशी है और जो कि अकसाई चीन में इस्तित है कहां इस्तित है अकसाई चीन में इस्तित है या हम यह कह सकते हैं कि जो हमारी लद्दाग स्रेड़ी है जो हमारी लद्दाग स्रेड़ी है तो यहीं पर बना हुआ है यह वाला जो इस्सा है ये पूरा हिस्सा जो ही किसका है अकसाई चीन का हिस्सा है क्योंकि चीन इस पर अपना अधिकार जमाता है कि ये अमारा छेत्र है कौन सा है भई ये वाला जो छेत्र है वो किसका है चीन जो है कि इसे अपना अधिकार जमाता है कि ये मेरा हिस्सा है रिजन 1962 में जो भारत और चाइना का युद्ध हुआ तो उस युद्ध में इसने अपना कबजा इस छेतर पर जमा लिया तो जिस कारण ही ये कहता है चाइना क्या कहेगा भई कि ये मेरी जमीन है इस पर मेरा अधिकार है तो उसी प्रिकारसम कह सकते है अकसाई चीन जो है कि इस पर अपना अधिकार जमाता है तो किलियर हो गया तो ये आपकी लगदाग परवस सिंडी है जो हम कंप्लीट कर रहे थे और इसके बाद हम बात करते हैं आपके जासकर सिंडी के बारे में किसके बारे में हम बात कर रहे हैं जासकर परवत स्रीडी के बारे में हम लोग बात करेंगे मैं इस वाले को रफ कर देता हूँ भई जासकर परवत स्रीडी नेक्स्ट हेडिंग क्या रहेगी हमारी जासकर परवत स्रीडी है जो अगली हेडिंग है हमारी जासकर परवत स्रीडी जासकर स्रीडी की बात की जा रही है चलिए भई तो कौन बन दाएगा भई जासकर स्रीडी कहा इस्तित है हाँ भई जैसे कि हमने अभी आपको बता है लद्दाक के दक्षड में इस्तित है आपकी जासकर स्रीडी यह है लद्दाक स्रीडी के यह है लद्दाक स्रीडी के दक्षड में इस्तित है और ऐसा ही नहीं भई लद्दाक और जासकर स्रीडी के जो बीच वाला जो छेतर है तो इसमें वही कस्मीर घाटियां भी इस्तित हैं कौन से घाटियां इस्तित हैं कस्मीर घाटियां जो है कि या हम कहते हैं कि नदी घाटियों का निर्मार किया गया है जिसमें से वही हमारी सिंदु नदी बैती है कौन से नदी बैती है सिंदु न बहती है या इस प्रकार से भी कह सकते हैं कि में जासकर स्रीडी और लदाक स्रीडी के मद्द में नदी घाटियां इस्तित हैं क्या इस्तित हैं नदी घाटियां इस्तित हैं जिसका विस्तार जम्मू कस्मीर और उत्राखन राज में फैला हुआ है किन दो राजों में हैं भई हाँ भई तुम्हें बता देता हूं भई इन घाटियों से इन घाटी से एक सेकंड भई और जैसे कि आप सभी को पता है भई जोग्राफी की क्लास चल रही है और जोग्राफी मैंने आपको कई बार पढ़ा चुके हैं और आपनी पढ़ चुके होंगे लेकिन जहां तक है मैं अपनी पूरी कोशिश करता हूं कि आपके समझ में सारी चीज़े आए और जहां तक मुझे बुश्वास है कि जितना मैं कराता हूं आपके माइंड में सेट होता है ठीक है भई आप लोग उन चीज़ों को समझ रहे होंगे तो सारी चीज़े जोए कि हम एक जैसे नहीं करेंगे कुछ-कुछ चीज़े जोए कि बिलकुल अलग तरीके से होंगे कुछ चीज़ें बिलकुल अलग तरीके से की जाएंगी जो कि आपके माइंड में सेट रहेंगी और बीच-बीच में मैं आपको कुछ प्रैक्टिस सेट भी कराऊंगा जो कि जोगराफी के साथ साथ चलती रहेगी तो ये भी आपके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट रहेगा भाई बस जुड़े रहे साथ में ठीके भाई इससे जो है कि नदी घाटियां भी बैती है इसके बीच में नदी घाटी नदी घाटी बैती है जिसे भाई सिंदु घाटी कहा जाता है सिंदु नदी घाटी और मैं आपको पहले बता चुका हूँ भी घाटी किसे कहते हैं हम लोग पहले कम्प्रिट कर चुके थे कि भी घाटी किसे का आ जाता है ठीक है घाटी हम लोग किसे कहते हैं तो जासकर सेड़ी अब इसके बात आती है वे जासकर सेड़ी की यानि कि इस सेड़ी का सवसे उंची चोटी यानि कि इस परवशंकला की सवसे उंची चोटी जो है सवसे उंची चोटी जो है और वो क्या है वही हमारी कौन सी है नंगा परवत है कौनसी है नंगा परवत है जो की वही सबसे उची चोटी है आपके यानि इस परवत की सबसे उची चोटी है और लगबग वही इसकी जो उचाई के अगर हम बात करते हैं तो लगबग 8,112 मीटर है 8,112 मीटर है समझ में आया वही आपके और ऐसा ही नहीं इस जासकर सेड़ी की हम बात करते हैं तो वही इसी परवत सेड़ी से जो हमारे उत्राखंडवाला राज्ज है या और भी अनेक पास-पास की अनेक चोटिया है जो की सबसे उची चोटियां पाए जाती है वही नंगा परवत जहांसे हमारे व्रहत हिमाले की सुरुआत होती है किस हिमाले की सुरुआत हो रही है व्रहत हिमाले की सुरुआत होती है तो इसके आगे हम बात करते हैं वही इसके मात्यम के द्वारा ही इन्ही परवतों से होकर के अनेक प्रकार के दर्रे निकलते हैं, जैसे कि हम निती दर्रा है, लिपुलेक दर्रा है, माना दर्रा है, धर्मा दर्रा है, तो अनेक दर्रे जो है कि यहां से निकलते हैं, जो कि इसी प्रकार से वर करते हैं, जो कि उत्राखन राज के दर्रे हैं, इसी प्रिकार से यहां follow करते रहेंगे और और भी कई सारी चीज़े होंगे जो हम यहांपर discuss करेंगे ठीके भई यहां तक तो समझ में आगे होगा आप सभी के चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग और इसके आगे जब हम बात करेंगे यानि जब हम नीचे की और बढ़ते चले जाते हैं जब हम लोग नीचे की और जाते हैं जैसे कि मैं आपको अभी बताता हूँ तो यह है आपका वई यह हमारा जम्मु अगस्मिर वाला छेतर है ठीके वई यह आपका जम्मु अगस्मिर वाला छेतर है और यहां से हमारा सुरू होता है वई ब्रहते हिमाले कौन सा हिमाले सुरू हो रहा है ब्रहते हिमाले सुरू हो रहा है और यह आपकी कारा कोरम यह लड़ टाक और ये जासकर ठीक है भई? ये हमारी जासकर परवत सेड़ी है और इसके साथ साथ में ही जब हम और भी कई सारी चीजे होती है और भी चीजों को लेकर तो यहां है आपका बहुत नंगा परवत तो इस ट्रांस हिमाले को अलग करने वाली एक लाइन होती है कौन स लिख दिये तो हमें ट्रांस हिमाले को ब्रहत हिमाले से ब्रहत हिमाले से अलग करने में अलग करने में हिंज लाइन या सचर जौन महत्पूर योगदान करती है महत्पूर योगदान देती है तो समझ में आया वही आप सभी की तो यह है आपका ट्रांस हिमाले जो हम कम्प्लीट कर चुके हैं और इसकी बात जब हम नेक्स्ट क्लास जो हमारी होगी भई अगली क्लास लेकर के आएंगे आपके लिए व्रहत हिमाले के वारे में हम किस टॉपिक की बात करेंगे व्रहत हिमाले पर हम बात करेंगे और यह आपका ट्रांस हिमाले है मैं सुरुआत में बता चुका था कि जो हमारा ट्रांस हिमाले है हम इसे बाई ट्रांस हिमाले की अनेक नाम है जैसे कि बाई पार हिमाले इसे कहा जाता है ठीकें और इसे तिबबती हिमाले भी कहा जाता है तिब्बती हिमाले भी कहते हैं और साथी साथ में से हम 33 हिमाले की नाम से भी जानते हैं इसे 33 हिमाले भी कहा जाता है समझ मा गया और लंबा ही तो मैं आपको बदाई चुका हूँ यहां से अगर यहां तक ही बात कर रहे हैं 965 किलोमीटर लंबा है ये ठीक है सबसे उची चोटी गौडविन आइस्टीन लग्दाग परवत की सबसे उची चोटी राका पोशी है और अगर इसकी बात करें तो वह नंगा परवत है ठीक है किलियर हो गया चले तो अब इसकी बाद हम नेक्स जो टॉपिक लेकर के हिमाले का पार्ट वन है जिसमें कि हम ट्रांस हिमाले को कम्प्लीट कर चुके हैं और आज हम जो है कि अपनी क्लास को यही खतम करते हैं समाप्त करते हैं तब तक बई बने रहे हैं सबी लोग सात में धन्यवाद जैहन